कि हर घर में सिक्षा हो यही जीवा नियदों की एक्षा है सिक्षा के छित्र में लगतार बहतर परयास होते आ रहे हैं और युवा भी अब सिक्षा के छेत्र में एक बहतर विकल्प के साथ ही साथ लोगों को जागरू करने वह सिक्षा के प्रती प्रेरिद कर रहे हैं इसे क्रम में सांती इंटरनेशनल स्कूल के दीसरे ब्रांच का भवे सुभारंब समाज से भी जीवन यादों के द्वारा किया गया इस मौके पर मोनु कुमार जो सांती इटरनेशनल स्कूल के डिरेक्टर है उन्होंने कहा कि सभी पूरे जिले में सिख्छा की अलग जगाना ही उनका उदे से है और सांती एजुकेसनल एंड सोसल वेलफेर टरस्ट का इसमें भरपूर सयोग मिल रहा है वहीं इसका बवेश सुभारम कैल बजा टोला नियर एरटेल टावर ग्यानी मोर सिवान में हुआ वहीं स मौके पर गाड़ियों के काफिले के साथ जीवन यादों पहुँचे और उन्होंने का कि जीवन यादों का शपना है कि हर घर में सिख्छा पहुँचे और इसी कि फ़ले हमारे सांती इंटरसेश स्कुल की सपना ही है यही सपना है कि हर जरूत मन ब्यक्ति हर गरिब के वह बच्चा सिख्छा ही हासिल कराना मेरा फ़र जै क्योंकि आज तुरे देश में विकास का नहीं हो रहा है जिसके कारण यहां कि सिख्छा नहीं है आज गाउँ सम अपने सारे विद्याले में हर एक अच्छी विवस्था के साथ स्कूल चलाते हैं और हर एक जरूत मंद की सोच के लिए हम लोग इसकूल चलाते हैं और बहुत ही कम फी में बच्चों को पढ़ाई जाती है यहां के सारे मेनेजमेंट के तर बच्चों को अच्छी सिख्छा दी जाती है यह कैल टोला कैल टोला ग्यानिमोड सिवान मुखी आती थी मैं इसरी जीवान यादो जी थे समाज से भी और रूपल अनंद मानुव अधिकार की अजयक्ट है अर अंतराश्ट के मानुव अधिकार और विकास सर थे और भी बहुत सारे गेश्ट आयोए थे उन सभी से यही अगरा करते हैं कि सिक्षा के लिए आप हमारे साथ खड़ रहिए हम हर घर सिक्षा पहुझाएंगे मोनु कुमार संस्थापक सांती इंटरेसर स्कुल कि हर घर में सिक्षा हो यही जीवान यादो की इक्षा है पहले दा हाथ जोड़के परणाम करेंगे और एक बात यहां के समझ जंता से आगरा करेंगे जो हमारे मोनु सर है उन्होंने यहां एक सांती इंटरनेशनल स्कुल का आज सुभाराम किया मोनु सर के बारे में यही बोलेंगे कि वो कराटा भी सिखाते हैं एक कराटा सेंटर भी है उनका हर प्राइबेट इस्कूल में उनके सिवान बहुत सारे प्राइबेट इस्कूल है उनके इस्कूल में आपके बच्चों के लिए कराटा की विवोस्ता है जो भी बच्चे लड़की या लड़की दोनों पढ़ते हैं जो छोटे से बड़े होएं सबको कराटा सिखाए जाता है इस तरह से देखा जातों एक को सोच दिखा रहे हैं सोच क्या है कि बच्चे एडुकेशनल तो होना ज़रूरी है स्वलंबी होना भी जरू है अपनी सुरक्षा स्वयम करने की विवस्ता भी होना जरू है जो इनके स्कूल में प्लॉब्ध है तो हम यही कहेंगे मोनु सर्चे कि यह तीसरा प्रांच है हम लोग उद्गाटन के हम चाहेंगे कि यह तीस प्रांच खोले और हमारे जिले के जो बच्चों हैं उनको ऐसे ही सिक्षा अप्लस स्वास्थ के तरफ और सुरक्षा अपना स्वयम करें इसके लिए प्रेरीत करें और हमारे जो भी यहां के मुखिया है प्रतनीदी है हमारे चचा घारजियन है हमारे मित्रे रूपलानन जी और यह लोग सभी लोग आये हैं सब को धन्यवाद और सबसे जड़ा यहां कि समझ जनता को धन्यवाद कि जो एक बाहर से आये मोनुसर को यहां बेवस्था दिये और सपोर्ट कर रहा है कि हमारे इस गाउं में एक स्कूल खूले और जो बच्चे यहां के हैं सिक्षी थो धन्यवाद और सिवान की जनता को मैं कागरह करूंगा कि सीवान को बच्चों के लिए तो इस्कूल और वेवस्थाएं मिलते जा रही है जो हमारे बच्चे हैं जो 1 से लेके 10 तक पढ़ते हैं जो थोड़ा और इच्छूख होते हों इंटर तक पढ़ते हैं लेगि इंटर के बाद वो बच्चे पढ़ाई इंवस्थी नहीं है और इंवनिश्टी नहीं होने के चलते हैं यहां के बच्चे छप्रा इंवस्थी से अप लेटेट डिए भी कॉलेज इस्लामिय कॉलेज जैसे कॉलेज में पढ़ते हैं और तीन साल के जगाओ छे साल में ग्रेजूएशन कंपलीट करते हैं जो सीवान को एक इन्वस्टी चाहिए ही चाहिए इसके लिए आप अपने बच्चों के भविश के लिए लड़िए और सिमबल और सोच की लड़ाई में सोच को जिताए और तब देखिये कि सीवान को इन्वस्टी मिलता है कि नहीं सवयोग मिलेगा और हमारे तरफ से और जन्ता के तरफ से बहुत-बहुत बच्चा का सवयोग मिलेगा और हमारे जो प्रिस्मल साहिब है उनको भी सवयोग मिलेगा सबसे पहले तैंड के दर्सकों को सुत्रागरों को धन्यबाद बदाई देना चाहते हैं और आपके चैनल को भी सुपकामना बदाई देना चाहते हैं देखें मौनु सार ने इंटरनेशनल सांती स्कूल यहां पे खोले हैं तीसरा ब्रांच है बहुत खुसी होई सिच्छा से और जब तक हमारे में समर्पन सेवा भाव नहीं रहेगा समाज के लिए कुछ नहीं कर सकते हैं सेबसेवा पैसेस नहीं होता है भोंस सीच्छा के साथ कह सांथ जो महिलाओं को बची Morocco को यह मैंने देखा भी कराटे-मों पढ़ाई के साथ महिलाओं को आत्मरक्षा चीजwriter चरहांकर होगा के आत्मरक्षा आज के अर्सेंट मिलें और कापी पहले से मिल रहे हैं समाज के लिए बिना पद पे रहे आज देखिए चारो तरफ सिवान मतलब क्या है विकास के तरफ बढ़ रहा हर गली में कार लगा हुआ है जो लाइट नहीं चलती थी वर्सों से कई लोग आए गए लेकिन कहीं उजला नहीं था चारो तरफ उजला ही उजले दिख रहा है सहर हमारा पूरा तिरंगा से पट गया है यहीं कहेंगे जीवन आदेजु के आगे बढ़ाया जाए और हम सभी का साथ आप सभी का साथ होना चाहिए बहुत जरूरी है मैं यह सभी लोग का भारियों आज जीवन सर आये हमारे हैं हम लोग बहुत खुशी है और यह मास्टर साहिब मोनुसर है विकास के तरफ और सिक्षा के तरफ सबसे जरूरी चीज सिक्षा आज के दौर में हम लोग यहीं कहना चाहते हैं यह सर राद दूना दिन दूना एक और अपना ही एक वह इनको आप लुक साथ में मिलके चलता है सबसे पहले यहां जो मोनु जी ने स्कूल खोला है इसमें एक से बढ़के इन्होंने सुवी दाये और उसने एक से बढ़के सबिदाया धि थाम हमको लगता कि और में यह जो स्कूल कुला यह बहुत आगे बहुत फाइदा मिलेगा फाइदा मिलना ही है आज ही हमको दिखिए कि कितना स्टेज पर देखे एक से बढ़के एक पर फार्मर्स देखे बहुत फाइदा मिलेगा में नाम समा तिवारिया मैं सोसल वर्कर सीवान से